हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Complex Analysis का सेकंड लेक्चर लेके आया हूं। फर्स्ट लेक्चर में हमने Conformal की कुछ बेसिक बताए थे, जिसमें हमने बताया था रियल सीक्वेंस और कॉम्प्लेक्स सीक्वेंस, और फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया था Conformal सीक्वेंस पर। उम्मीद करता हूं वो लेक्चर आपने जरूर देख लिया होगा। अगर नहीं देखा हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले आप उस लेक्चर को जरूर देख लें। आज हम लेकर आए हैं सम एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन। इसके अंदर चार ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, कौन-कौन से होते हैं वो लिख रहा हूं। पहला इसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन होता है Translation, और Translation में W equal Z plus alpha होता है। Z तो हमारे Z plane में होगा, अल्फा के कुछ पर्टिकुलर नंबर अगर रियल जुड़ जाएं तो W plane में जो ग्राफ बनेगा वो कैसा बनेगा क्लियर बताएंगे। दूसरा इसमें होता है Rotation. Rotation का मतलब है किसी पर्टिकुलर एंगल पर W plane में ग्राफ का मूव होना, और वो पर्टिकुलर एंगल क्या होगा, W equal to Z E की पावर आई अल्फा। तीसरा होता है मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन होता है W equal to alpha Z। इसमें क्या होगा, ये जो अल्फा है रियल नंबर, यदि इसकी वैल्यू एक से ज्यादा होती है तो W plane में जो ग्राफ बनेगा बनेगा सेम जो Z plane बनेगा, लेकिन वो बड़ा बनेगा। वो अल्फा पे डिपेंड करता है कि अल्फा अगर एक से ज्यादा होगा तो 100% जूम हो जाएगा, मैग्निफिकेशन बन जाएगा। अगर अल्फा की वैल्यू एक से कम होती है, यहां एक बटे दो जेड करें तो वो सिकुड़ जाएगा, छोटा बन जाएगा। बाकायदा सब पर मैं डायग्राम बना के आपको समझाऊंगा। एक और होता है चौथा इन्वर्जन, और inversion W equal to one upon Z। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटिव होता है, थोड़ा सा उलझा हुआ होता है। इस कॉम्प्लिकेटिव का मतलब यह है कि जो Z के होंगे नंबर उनका रेसिप्रोकल बनाना होता है, तब W plane में ग्राफ बनता है। अगर इन तीनों का रिजल्ट, इनका रिजल्ट, इन तीनों के हम रिजल्ट को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। तो ये लाइन लिख रहा हूं, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन इन तीनों ऊपर वाले इनका, जिसमें Translation, Rotation और मैग्निफिकेशन। तो लिख रहा हूं लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, the resultant of translation, rotation and magnification.
तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? The resultant of translation, rotation and magnification is called linear transformation. अब पांचवा सिक्स आता है, इनको जब हम क्रॉस करेंगे, पहले Translation जानेंगे, Rotation जानेंगे, मैग्निफिकेशन जानेंगे, इन्वर्जन जानेंगे, तब जाके हम पहुंच पाएंगे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन पर। और अगर रिजल्टेंट इन चारों का हो, इन चारों का रिजल्ट मिल जाए तो उसे हम कहते हैं बाईलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। बाईलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। तो इसमें the resultant of translation, rotation and magnification और inversion is called bilinear transformation. तो आज हम केवल इसको डिस्कस करेंगे, इस पर एग्जाम्पल देंगे और टाइम मिला तो फिर Rotation भी आपको जरूर बताएंगे, ठीक है। चलिए, तो मैंने अब ये ट्रांसलेट ले लिया है। Translation का मतलब है स्थानांतरण। अगर मैंने जेड प्लेन में ये ग्राफ बनाया है, x इक्वल जीरो से x इक्वल वन, y इक्वल जीरो से वन, ये वन बाई वन का ग्राफ बनाया है। जितना बड़ा ये ग्राफ है इसके अंदर उतना ही बड़ा बनेगा, लेकिन अल्फा की जो वैल्यू होगी उस पर डिपेंड करेगा। ये ग्राफ इधर बन सकता है, इधर बन सकता है, इधर बन सकता है, इधर बन सकता है, इन दोनों में बन सकता है, कहीं भी बन सकता है। बस इस ग्राफ को यहां से पकड़ के यहां रखना है, वो अल्फा पे डिपेंड करेगा किधर रखना है, लेकिन ग्राफ जितना बड़ा ये है उतना ही बड़ा बनेगा। जैसे मैं ले रहा हूं, ये जो ग्राफ बना रहा हूं मैं, ये W equal Z plus alpha पे रखेंगे और अल्फा की वैल्यू ले रहा हूं अल्फा इक्वल टू प्लस आयोटा। अब इस पर हम देखते हैं कि यहां जो ग्राफ बनेगा वो इतना ही बड़ा बनेगा, किधर बनेगा, ठीक है। तो W इक्वल पहले तो Z की वैल्यू क्या होती है, x plus I Y, alpha की वैल्यू मैंने ली है टू प्लस, अल्फा की वैल्यू टू प्लस आयोटा या आई बोल देते हैं। ये हो गया x plus two plus I Y plus one, और W को हम कहते हैं u प्लस आई वी।
ये हो गया u plus I v, compare करने पर u equal x plus two और v equal y plus one आ गया। आपको फर्स्ट लेक्चर जरूर देखना होगा, ये सब मैंने उसमें डिफाइन किया है। जब Conformal Mapping बताई है तो आखिर Conformal होती क्या है, सब कुछ उसमें दिखाया है, ठीक है, और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अब इसके अकॉर्डिंग हमें यहां ग्राफ बनाना होगा। पहले देखिए ए पॉइंट, ए पॉइंट पर यहां x इक्वल जीरो और y इक्वल जीरो। यदि मैं यहां x इक्वल जीरो रखता हूं तो u की वैल्यू टू हो गई। पहले इसी लाइन को ले लेते हैं इसमें, तो यहां जीरो, इसके बराबर ही दूरी लेते हैं, यहां एक, यहां दो, यहां तीन, यहां एक, दो, तीन तक, इससे ही काम चल जाएगा। अगर x की वैल्यू जीरो है तो u की वैल्यू टू इस पॉइंट पर आएगी, तो मैं यहां ड्रॉ कर ही लेता हूं लाइन, ये आएगी। तो यहां u इक्वल टू में यहां लिखे देता हूं u इक्वल टू। अगर x बराबर जीरो यहां रखते हैं, यहां y बराबर जीरो यहां रखा जाता है, y इक्वल जीरो, तो v की वैल्यू वन हो गई। अब v की वैल्यू ये है वन, यहां आएगा तो ये इधर से ऐसे जाएगा, तो ये हो गया v इक्वल टू, यहां लिख दो v इक्वल टू वन। क्लियर। अब हमने x इक्वल जीरो y इक्वल जीरो पे देखा तो एक लाइन ये हो गई और एक लाइन ये हो गई। अब यहां x बराबर कितना है, वन है। अगर x बराबर वन रखते हैं तो u इक्वल कितना होगा, थ्री, तो थ्री लाइन ये रही, तो ये यहां जाएगी लाइन, ये u इक्वल थ्री इधर लिख दीजिए और u इक्वल टू इधर लिख दीजिए। अब क्लियर। अगर हम y बराबर वन रखते हैं यहां पर ये वाला, तो v इक्वल क्या होगा, y बराबर वन रखने पर v इक्वल टू हो गया। तो इस लाइन को भी ड्रॉ कर लेते हैं, v इक्वल टू यहां आएगा, ये रहा। तो आपकी वास्तव में ये जो डायग्राम बना ये कहां बना, ये u इक्वल थ्री में ऐसे अब लिखे देता हूं, यहां u इक्वल थ्री आया और u इक्वल इधर टू आया, यहां v इक्वल वन आया और यहां v इक्वल टू आया। तो यही ग्राफ जो बना वास्तव में ये वाला बना, ये मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये वाला आपका सेम बना, कोई भी बदलाव नहीं है। बस इतना फर्क है कि यहां पॉइंट मैंने ज्यादा बड़े बनाते होंगे तो यहां छोटे बनाए हैं, लेकिन बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। जो ग्राफ यहां होगा वही ग्राफ इधर आ जाएगा, बस इस अल्फा पे डिपेंड करता है कि इधर जाता है कि इधर जाता है कि इधर आता है कि इधर आता है। तो उम्मीद करता हूं ये क्लियर समझ में आ गया होगा। अभी एक और बता रहा हूं, अब के मैंने अल्फा बराबर टू प्लस आई लिया है, अब मैं यहां ले रहा हूं अल्फा इक्वल टू माइनस आई। तब इस ग्राफ के अंदर देखेंगे कि ये कहां जाता है। क्लियर। चलिए तो बस इसी के अंदर रखेंगे W इक्वल क्या होता है, z प्लस अल्फा, Z की जगह पर x plus i y, alpha की जगह पर two minus i, w equal to x plus two, i common y minus one, ये होता है u plus i v, x plus two plus i y minus one. Compare आप करेंगे तो v equal x plus two और w equal u equal और v equal आ गया y minus one. फिर वही पॉइंट लेंगे, x इक्वल जीरो रखें क्योंकि यहां जीरो है और y बराबर जीरो। x इक्वल जीरो रखते हैं तो u इक्वल टू और y इक्वल जीरो रखते हैं तो v इक्वल आया माइनस वन। तो पहले यहां ये लाइन लेते हैं, इसी के बराबर यहां पॉइंट बनाते हैं। ये पॉइंट एक दो तीन, एक दो और ये तीन, ये मैंने पॉइंट ड्रॉ कर लिए। तो x बराबर जीरो तो u बराबर टू कहां आएगा, यहां पर आएगा। तो यहां से ये लाइन, ये हो गया u इक्वल टू और v y बराबर जब हम जीरो रखते हैं तो v इक्वल कितना आया, माइनस वन। तो पहले इसको ड्रॉ कर लो, माइनस वन v की वैल्यू नीचे जाएगी तो यहां लिख देते हैं ऐसे, यहां v इक्वल माइनस वन। अब जब x इक्वल वन रखें, x इक्वल वन रखते हैं तो u इक्वल थ्री आएगा। ये वाला अगर दिखाई ना दे रहा हो तो x इक्वल वन रखने पर u इक्वल कितना आ रहा है, थ्री, तो यहां जाएगा थ्री, इसका मतलब यहां u इक्वल थ्री। अब y इक्वल टू वन रखते हैं यहां पर, y इक्वल टू वन तो v बराबर जीरो, y इक्वल टू वन रखते हैं तो v बराबर जीरो, v बराबर जीरो का मतलब यही लाइन बनेगी, यहां v बराबर माइनस वन है तो यहां v बराबर क्या है, जीरो, इधर v बराबर क्या है, जीरो। कब, जब y इक्वल वन रखेंगे आप तो v की वैल्यू जीरो। अब ग्राफ कहां बना बताएं, देखिए जब आपने x इक्वल जीरो रखा तो ये आया, x इक्वल वन रखा ये आया, y इक्वल जीरो रखा तो v की वैल्यू माइनस वन ये आई और जीरो रखा तो ये, तो ये आपका ग्राफ बना इतना, ये आपका ग्राफ बना। जब हमने रखा टू माइनस आई तो इस टाइप का ग्राफ ये नीचे आ गया। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। अब मैं इस पर बेस्ड इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। तो चलिए मैंने एग्जाम्पल ले लिया है, आशा करता हूं कि ये एग्जाम्पल आपकी समझ में जरूर आएगा। और ये तो एक सिंपल था, कोई ऐसा कठिन नहीं है। थोड़ा सा टिपिकल अगर आपको लगेगा तो इन्वर्जन वाला लगेगा, क्योंकि वहां इन्वर्स करके निकालना होता है, जो कॉम्प्लेक्स नंबर होता है उसका हम कंजुगेट करते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं इस एग्जाम्पल को। If w equal to f z और z बराबर क्या है, z plus one minus i, then find the region of w plane. Corresponding करना है w प्लेन में, कहां से, to the region in z plane, और बाउंडेड बाय ये कंडीशन दे रखी है। सबसे पहले w इक्वल टू क्या होता है, दे रखा है उसने z plus one minus i, z की जगह पर x plus i y plus one minus i, x plus one plus i y minus one, और w इक्वल होता है u plus i v। Compare करेंगे तो u equal x plus one और v equal y minus one. यहां तक कोई बात नहीं है, सिंपल बात है। अब ए पार्ट में हम लेते हैं, इसके पार्ट बनाते हैं, दे रखा है x इक्वल जीरो, जब यहां जीरो रखेंगे तो u इक्वल वन, फिर दे रखा है y इक्वल जीरो, यहां जीरो रखेंगे तो v इक्वल माइनस वन आ गया। पहले इसका ही हम ग्राफ बनाते हैं कि जब x इक्वल जीरो है, यहां पर x की वैल्यू जीरो है तो u की वैल्यू कितनी है वन। पॉइंट यहां बनाते हैं इतनी दूरी पर, एक दो एक दो, यहां एक दो एक दो एक। तो ये कह रहा है u इक्वल वन, तो u इक्वल वन यहां आएगा तो ऐसे ये ग्राफ बनेगा। यहां u इक्वल क्या है वन है। फिर y इक्वल यहां जीरो है, y इक्वल जीरो तो v इक्वल माइनस वन, ऊपर प्लस तो नीचे माइनस वन यहां जाएगा, तो यहां v इक्वल माइनस वन। यहां तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आगे देखिए b पे, जब x इक्वल वन है यहां रखेंगे तो u इक्वल टू आ गया। जब यहां पर हम x इक्वल यहां क्या है वन, ए यहां पहुंचेगा वन, तो x इक्वल वन, तो u इक्वल कितना है वन रखने पर टू, यहां पहुंचेगा u, तो u इक्वल टू टू। अब यहां देखते हैं जब y इक्वल टू है, जब y इक्वल टू रखते हैं यहां पर तो v इक्वल वन आता है। y इक्वल टू रखते हैं यहां पर y इक्वल टू, जब y इक्वल यहां टू रखते हैं तो v इक्वल क्या आता है वन, वन यहां आएगा, तो यहां कितना है v इक्वल माइनस वन, तो इधर v इक्वल वन। ग्राफ आपके सामने तैयार हो गया है। तो अब ग्राफ कौन सा होगा इसके अंदर, अब मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये ग्राफ माना जाएगा ये वाला। अब आप ही देख लीजिए ये और ये सेम है, केवल इस अल्फा का काम है कि इस ग्राफ को ऊपर लाना, नीचे लाना, इधर ले जाना, इधर लाना, लेकिन ग्राफ में कोई चेंजिंग नहीं होगी। जितना बड़ा इधर बनेगा जैसा भी ऐसा ही ग्राफ यहां बनेगा। अगर ट्रायंगल भी होता तो जैसा ट्रायंगल यहां होगा उसी टाइप का ट्रायंगल यहां बनेगा, हट जाएगा ऊपर नीचे इधर उधर, बस बाकी कुछ भी नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूं ये आज का टॉपिक आपको जरूर अच्छा लगा होगा और अपने फ्रेंडों के साथ आप जरूर शेयर करेंगे, ठीक है।